A very warm good evening friends. Welcome to Vijaypath Education Palampur. Today we will discuss about most important topic of Himachal Pradesh. So topic is Himachal Pradesh मंत्रिमंडल 2023। Himachal Pradesh का मंत्रिमंडल अभी हाल ही में बनाया गया है सुक्खू सरकार के द्वारा। उसके बारे में आज हम यहाँ पे बात करेंगे, उसको कैसे ट्रिक से आपको याद रखना है वो भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। इंपॉर्टेंट सेशन आप सभी के रहेगा आज की इस क्लास में। वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। जो भी आपके आने वाले एग्ज़ाम है हिमाचल के, जितने आपके एग्ज़ाम है आने वाले, चाहे आपका एचआरटीसी कंडक्टर का एग्ज़ाम है या फिर हिमाचल का सबसे बड़ा एग्ज़ाम जो होने वाला है कुछ टाइम के बाद जेओआईटी का, उसके बाद हिमाचल पटवारी का एग्ज़ाम भी काफ़ी जल्दी ही आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, एक या दो महीने के अंदर ही। आज जो है वो आ, हिमाचल की कैबिनेट मीटिंग जो है वो हुई है, पहली कैबिनेट मीटिंग जो है वो हुई है। साथ में लोहड़ी के ऊपर जो है वो एक सरप्राइज आप मान सकते हैं या फिर तोहफा जो है वो आप सभी को दिया है सुक्खू सरकार ने ओपीएस लागू करके। सो जितने भी अब आने वाली हमारी नई वैकेंसीज हैं उनमें आपको जो अपडेटेड जीके है वो आपको देखने को मिलेगा। जो भी हमारे नए क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने फ्रेंड्स में और पूरा आपको देखना है। वीडियो को आपको रेपिटेशन में दो बार आपको देखना है, जिससे आपको ट्रिक जो है वो आपके माइंड में पूरी की पूरी सेट हो जाएगी और दोबारा आपको इस मंत्रिमंडल को याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो क्वालिटी लर्निंग के लिए, बेस्ट कोचिंग के लिए आप Vijaypath Education को ज्वाइन आप कर सकते हैं। जिस भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं उससे रिलेटेड आपको पूरा का पूरा स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करवाया जाता है। साथ में आप हमारी सभी एग्ज़ाम के लिए जो टेस्ट सीरीज रहती हैं वो भी आप परचेज कर सकते हैं। W W dot Vijaypath education के ऊपर आप जाएं या फिर प्ले स्टोर से आप हमारा Vijaypath Education ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें आपको 25% का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। साथ में जो हमारा SSC जीडी का एग्ज़ाम अभी होने वाला है, एडमिट कार्ड उसके आ चुके हैं, आप डाउनलोड कर सकते हैं। एग्ज़ाम सेंटर आप चेक कर सकते हैं। और अगर आपके एग्ज़ाम के लिए अभी भी एक मंथ जो है अगर रहता है तो आप Vijaypath Education से SSC जीडी के मॉक जो हैं वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आपको 150 से ज़्यादा मॉक टेस्ट सीरीज आपको मिलेंगी जो कि आपकी बाइलैंग्वेज रहती हैं। साथ में ये नए पैटर्न के ऊपर जो है वो बेस्ड हमने बनाई है सारी की सारी। आप यहाँ पे ऑल इंडिया रैंक चेक कर सकते हैं। साथ में आप अपना वीक एरिया और स्ट्रॉन्ग एरिया भी आप कवर अप कर सकते हैं। कौन सा आपका वीक एरिया रहता है, कौन सा आपका स्ट्रॉन्ग एरिया रहता है। इस SSC जीडी मॉक टेस्ट में आपको इजी, मॉडरेट और हार्ड लेवल के टेस्ट आपको यहाँ पे मिलेंगे। साथ में चैप्टर बाय चैप्टर टेस्ट भी आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। SSC जीडी के अलावा अगर आप किसी अनदर एग्जाम की भी अगर टेस्ट सीरीज आप परचेज करना चाहते हैं तो डाउनलोड करें आप Vijaypath Education ऐप और वहाँ पे जाके आप किसी भी एग्जाम की टेस्ट सीरीज जो है वो आप परचेज कर सकते हैं। आपको 25% का डिस्काउंट जो है वो 26 जैन तक देखने को आपको मिलेगा। रिपब्लिक डे ऑफर जो है वो अभी हमने चलाया है तो 25% डिस्काउंट आपको देखने को यहाँ पे मिलेगा। सो स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले बात करते हैं हिमाचल के वर्तमान के जो गवर्नर हैं राजेंद्र विश्वनाथ अलेंकर जो हैं वो हिमाचल के वर्तमान के गवर्नर यहाँ पे रहेंगे। ये आपको ध्यान में रखना है क्योंकि जो सबसे बड़ा लीडर होता है किसी स्टेट का वो होता है हमारे पास गवर्नर। तो जो वर्तमान के गवर्नर है वो है राजनाथ, राजेंद्र विश्वनाथ अलेंकर। उसके बाद बात करते हैं अभी हाल ही में Himachal Pradesh की जो नई सरकार बनी है सुखविंदर सिंह सुक्खू की, उन्होंने Himachal Pradesh विधानसभा के नए अध्यक्ष अभी बनाए गए हैं कुलदीप सिंह पठानिया। ये भी आपको याद रखना है। इससे पहले जो विधानसभा के अध्यक्ष थे उनका नाम था विपिन सिंह परमार, जो कि हमारी पिछली सरकार थी, जयराम ठाकुर जी की सरकार थी, उस टाइम में विधानसभा के अध्यक्ष थे विपिन सिंह परमार। और अभी जो वर्तमान नए विधानसभा के अध्यक्ष अभी बनाए गए हैं उनका नाम है कुलदीप सिंह पठानिया। अब बात करते हैं जो कैबिनेट के जितने भी हमारे मंत्री यहाँ पे बने हैं और कौन-कौन सा विभाग किस मंत्री को दिया गया है तो उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले Himachal Pradesh के जो मुख्यमंत्री बनाए गए हैं नए, उनका नाम है सुखविंदर सिंह सुक्खू। ये बिलोंग करते हैं विधानसभा क्षेत्र नादौन से, जो कि आपका पड़ता है डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में। तो इनके पास जो कुछ विभाग दिए गए हैं जैसे कि वित्त मंत्रालय है, फाइनेंस, उसके बाद सामान्य प्रशासन है, होम है, या फिर क्रमिक योजना जो है, या फिर अन्य जितने भी विभाग जो अन्य किसी मंत्री को नहीं दिए जाते हैं वो सारे के सारे विभाग रहते हैं मुख्यमंत्री के पास। तो आपको याद कैसे रखना है इसके लिए मैं आपको यहाँ पे ट्रिक जो है वो मैं बता रहा हूँ। इनके नाम से ही हम इसको याद रखेंगे। इनके नाम में एक वर्ड दिया गया है सुखू। सुखू का मतलब है सुखी रहना। तो सुखी व्यक्ति कब रह सकता है? जब उसके पास पैसा होगा, मतलब कि फाइनेंस होगा।
उसका फाइनेंस अच्छा होगा, उसके पास पैसा होगा तो वो सुखी रह सकता है। उसके बाद जब वो सुखी है तो ज़्यादातर वो सुखी कहाँ पे रह सकता है? घर में। आराम से वो बैठेगा, आराम से अपना वो काम करेगा, किसी की कोई उसको टेंशन नहीं है, घर में वो आराम से वो सुखी रह सकता है। और जब वो अगर सुखी है, उसके पास ज़्यादा पैसा है, तो वो हर किसी के ऊपर अपना शासन चला सकता है, प्रशासन जो है वो चला सकता है, मतलब कि उसके पास पावर सबसे ज़्यादा रहेगी। तो एडमिनिस्ट्रेशन की जो हमारी जितनी भी ब्रांचेस हैं वो भी किसके पास हैं? सुखविंदर सिंह सुक्खू के पास हैं। और कुछ अनदर डिपार्टमेंट जो किसी भी मंत्री को नहीं दिए जाते हैं वो सारे के सारे भी मुख्यमंत्री के पास ही रहते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं सेकंड नंबर पे मुकेश अग्निहोत्री जी की, जो कि हिमाचल प्रदेश के वर्तमान के उप मुख्यमंत्री रहेंगे और ये हिमाचल प्रदेश के पहले डिप्टी सीएम जो है ये रहेंगे। ये भी आपको ध्यान में रखना है। पहली बार हिमाचल प्रदेश में डिप्टी सीएम की पोस्ट को यहाँ पे बनाया गया है। उप मुख्यमंत्री पहली बार हिमाचल में जो है वो बनाए गए हैं, जिनका नाम है मुकेश अग्निहोत्री। ये विधानसभा हरोली से ये बिलोंग करते हैं, जो कि आपका पड़ता है डिस्ट्रिक्ट ऊना में। इनके पास कौन-कौन से विभाग यहाँ पे दिए गए हैं? तो जल शक्ति विभाग, परिवहन, कला एवं संस्कृति और भाषा विभाग जो है ये इनके पास यहाँ पे दिया गया है। तो इनके लिए जो आपको ट्रिक याद में रखनी है, इनके नाम में एक वर्ड दिया गया है अग्नि। अग्नि का मतलब है आग, और आग हमेशा क्या करती है? चलती है, शक्ति होती है। आग के पास सबसे ज्यादा शक्ति होती है, हर किसी को जला सकती है और हमेशा क्या करती है? वो चलती है। तो पानी से हम क्या करते हैं? चलते हैं, मतलब एक स्थान में हम बैठेंगे तो पानी जैसे जैसे आगे चलता जाएगा तो हम भी क्या करेंगे? आगे चलते जाएँगे, तो वो चलते हैं। परिवहन से भी क्या होता है? आगे चलते हैं, ये आपको पता है। जैसे एक स्थान पर बैठेंगे, बस चलती है तो वो आगे चलती जाएगी। हमारे जो नए ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं वो भी कौन से हैं? वो हैं मुकेश अग्निहोत्री। वैसे ही हमारी संस्कृति जो है वो भी आगे चलती है, तो चलने से आपको ध्यान में रखना है तीन चीजें हमारी आगे चलती हैं, पानी, हमारा परिवहन और हमारी संस्कृति। तो जल शक्ति, परिवहन मंत्री, कला एवं संस्कृति, या फिर जो लैंग्वेज डिपार्टमेंट है, भाषा विभाग, वो भी किसके पास दिया गया है? हिमाचल के उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री जी के पास दिया गया है। नेक्स्ट बात करते हैं तीसरे नंबर पे धनी राम शांडिल की। तो ये विधानसभा क्षेत्र सोलन से ये बिलोंग करते हैं और ये हिमाचल प्रदेश के वर्तमान स्वास्थ्य मंत्री ये रहेंगे, हेल्थ मिनिस्टर ये रहेंगे। साथ में सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय भी इनके पास दिया गया है, श्रम एवं रोजगार विभाग भी इनके पास दिया गया है। इनके लिए जो ट्रिक रहेगी, इनके नाम में ही एक वर्ड छिपा है धनी। धनी का मतलब है जिसके पास ज्यादा पैसा होगा, जिसके पास ज्यादा पैसा होगा वो क्या कर सकता है?
वो सबको रोजगार जो है वो दे सकता है। जैसे कि हम बात करें मुकेश अंबानी की या फिर जो भी हमारे बड़े-बड़े लोग हैं जिनके पास ज़्यादा पैसा है, वो एक बड़ी सी कंपनी जो है वो ओपन करेंगे और उसमें हज़ारों लाखों के हिसाब से जो है वो रोजगार वहाँ पे पैदा करेंगे। तो जब वो रोजगार पैदा करेंगे तो आपको यहाँ पे श्रम एवं रोजगार क्या आएगी, तो श्रम और रोजगार विभाग यहाँ से बन जाएगा। उसके बाद जिन जो धनी लोग हैं उनका न्याय जो है वो सबसे पहले होता है। या आपने देखा होगा कि जो ज़्यादा पैसे वाले लोग हैं उनका काम जल्दी हो जाता है, उनको जस्टिस सबसे पहले मिल जाता है। तो सामाजिक न्याय मंत्री भी कौन है? धनीराम शांडिल हैं। और इनके नाम में एक वर्ड छुपा है राम, राम से हो जाएगा आराम। तो अगर स्वास्थ्य अच्छा है तभी बंदा क्या कर सकता है, आराम कर सकता है, तभी कोई व्यक्ति आराम कर सकता है। तो स्वास्थ्य अच्छा है तभी राम हो सकता है, आराम हो सकता है। तो यहाँ से ये तीनों के तीनों डिपार्टमेंट जो है वो आपके इजीली याद हो जाएंगे। नेक्स्ट फोर्थ नंबर पे बात करते हैं चौधरी चंद्र कुमार जी की, जो कि विधानसभा क्षेत्र ज्वाली से बिलोंग करते हैं, जो कि आपका पड़ता है डिस्ट्रिक्ट Kangra में। और अभी तक Kangra से सिर्फ एक ही कैबिनेट मिनिस्टर जो है वो बनाए गए हैं यहाँ पे, और जल्दी ही नए मिनिस्टर जो हैं वो Kangra से बनाए जाने की उम्मीद है। जो Kangra से चौधरी चंद्र कुमार जी बनाए गए हैं कैबिनेट मिनिस्टर, इनके पास दिया गया है कृषि विभाग, पशुपालन एवं मत्स्य विभाग जो है वो इनके पास दिया गया है। तो इनके लिए आपको याद रखना है चौधरी चंद्र कुमार जी के नाम के पीछे ये लगा है चौधरी। और चौधरी लोग आप सबको पता होगा कि Kangra में जो चौधरी है वो एक क्या है, कास्ट है, ये आपको पता है। और वो कास्ट कौन सी होती है, ओबीसी कास्ट होती है। चौधरी जो हैं वो एक टाइप की ओबीसी कास्ट से बिलोंग करते हैं और जो भी चौधरी लोग होते हैं वो सबसे ज़्यादा क्या करते हैं, कृषि करते हैं, खेती-बाड़ी करते हैं। अगर खेती-बाड़ी करते हैं तो पशु भी क्या करते हैं, वो सबसे ज़्यादा रखते हैं। और पशुओं से रिलेटेड, एनिमल हस्बेंड्री से रिलेटेड जो भी, जैसे मुर्गी पालन है, मछली पालन है, तो वो भी क्या करते हैं, सबसे ज़्यादा ये करते हैं। तो चौधरी से ही आपको ध्यान में रह जाएगा कि वो सबसे ज़्यादा कृषि करते हैं। जैसे आपको पता होगा सबसे ज़्यादा जो Kangra में आलू और प्याज उगाते हैं वो चौधरी परिवार से ही सबसे ज़्यादा है, क्योंकि बाकी जो हैं वो अनदर कामों में व्यस्त हो सकते हैं, या फिर आप ऐसा बोल सकते हैं कि ये कास्ट जो है वो काफ़ी पहले से ही इस फील्ड में काफ़ी अच्छा योगदान जो है वो देती आई है कृषि के क्षेत्र में। तो चौधरी जी से आपको ध्यान में रह जाएगा कृषि से रिलेटेड, जैसे पशुपालन, मत्स्य, मुर्गी पालन, ये सारे विभाग चौधरी चंद्र कुमार जी के पास दिए गए हैं। नेक्स्ट बात करते हैं फिफ्थ नंबर पे हर्षवर्धन चौहान की।
हर्षवर्धन चौहान जो है विधानसभा क्षेत्र सिलाई से बिलोंग करते हैं, जो कि आपका पड़ता है सिरमौर से। ये इंडस्ट्री मिनिस्टर, संसदीय कार्य और आयुष विभाग के जो भी हमारा डिपार्टमेंट है वो इनके पास दिया गया है। हर्षवर्धन से आपको ध्यान में रखना है, ये डिस्ट्रिक्ट सिरमौर से बिलोंग करते हैं और सिरमौर में सबसे ज़्यादा क्या है आपको पता होगा, सिरमौर में सबसे ज़्यादा क्या है, इंडस्ट्रीज़ हैं, सबसे ज़्यादा उद्योग वहाँ पे हैं। बद्दी जो आपका सोलन और सिरमौर का एरिया है, बद्दी है, बरोटी वाला है, नालागढ़ है, काला अंब है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या है, इंडस्ट्रीज़ हैं। और ये जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो किस चीज़ की हैं, ये सारी की सारी इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो अलग-अलग फील्ड की हैं, जिसमें से सबसे ज़्यादा जो है वो मेडिसिन की जो है वो यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ रहती हैं, मेडिकल फील्ड की सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ हैं। तो आयुष आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। आयुष जो है वो भी आपका एक मेडिसिन से रिलेटेड ही डिपार्टमेंट यहाँ पे जोड़ा गया है, तो आयुष विभाग भी आपका यहाँ पे इंक्लूड हो जाएगा। साथ में आप याद रख सकते हैं कि पार्लियामेंट अफेयर्स का कार्य भी जो है वो हर्षवर्धन चौहान जी के पास ही दिया गया है। उसके बाद सिक्स नंबर पे बात करते हैं जगत सिंह नेगी जी की, जो कि डिस्ट्रिक्ट किन्नौर से बिलोंग करते हैं। राजस्व विभाग, बागवानी विभाग और आदिवासी विकास मंत्रालय जो है वो इनके पास दिया गया है। इनके डिपार्टमेंट को याद रखने के लिए आपको ध्यान में रखना होगा कि जगत सिंह नेगी जो हैं वो डिस्ट्रिक्ट किन्नौर से बिलोंग करते हैं और डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में सबसे ज़्यादा क्या होता है, जैसे कि सेब होता है। तो सेब जो है वो कहाँ से लाया जाता है, सेब ले आया जाता है बागों से, बाग बगीचों से, तो बागों से हो जाएगा बागबानी विभाग। और जब सेब जो हैं वो काफ़ी महंगे बिकते हैं तो उनसे रेवेन्यू भी जनरेट किया जाता है, तो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू यहाँ से आपका बन जाएगा। और डिस्ट्रिक्ट हमारा किन्नौर जो है, जैसे डिस्ट्रिक्ट किन्नौर है, लाहौल स्पीति है, जो हमारे हिल एरिया रहते हैं, जैसे कि डिस्ट्रिक्ट चंबा के कुछ हिल एरियाज हैं, तो वो काफ़ी ज़्यादा पिछड़े हुए एरिया हैं, तो वहाँ से आपका ट्राइबल एरिया जो है वो आप मान के चल सकते हैं। एज़ कंपेयर टू हमारा जो डिस्ट्रिक्ट Kangra है या डिस्ट्रिक्ट मंडी है, डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर है, ये हमारे मिडल में रहते हैं, तो इतने ज़्यादा ये पिछड़े हुए एरिया नहीं है as compare to another district जो हमारे हिल एरिया के, जो डिस्ट्रिक्ट हमारे हिल एरिया के जस्ट साथ में है। तो यहाँ पे आपका एक ट्रिक जो है ये बन जाएगी कि जो डिस्ट्रिक्ट किन्नौर है वहाँ पे सेब सबसे ज़्यादा होते हैं, सेब जो है वो बागों से आते हैं, तो बागवानी विभाग हो जाएगा, इनसे हम राजस्व जो है वो पैदा कर सकते हैं, तो रेवेन्यू जनरेट हो सकता है, डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू। और डिस्ट्रिक्ट किन्नौर जो है वो काफ़ी हिल एरिया है, काफ़ी पिछड़ा हुआ एरिया तो हम नहीं मान सकते, लेकिन फिर भी as compare to another district ये कुछ हद तक पिछड़ा हुआ एरिया है, तो इसको ट्राइबल एरिया की फॉर्म में हम आदिवासी विकास की फॉर्म में हम इसको यहाँ पे याद रख सकते हैं।
नेक्स्ट बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट शिमला से आने वाले रोहित ठाकुर जी, जो कि विधानसभा क्षेत्र जुब्बल कोटखाई से बिलोंग करते हैं। और इस बार जो है वो डिस्ट्रिक्ट शिमला से तीन कैबिनेट मिनिस्टर जो हैं वो बनाए गए हैं। और ये जो है वो Himachal Pradesh के नए Education मिनिस्टर होंगे। इनके पास एलिमेंट्री, वोकेशनल, इंडस्ट्रियल और डिपार्टमेंट ऑफ टेक्निकल Education जो है वो इनके पास दिया गया है। इनको याद रखने के लिए आपको इनके नाम में ही एक वर्ड यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे एक वर्ड है हित, तो हित से आपको याद रखना है कि कोई एक ऐसा व्यक्ति आपके हित में काम कब कर सकता है, जब उसके पास क्या होगी, Education होगी। जब वो पढ़ा लिखा होगा तो वो सबके हित के बारे में सोचेगा। जो अनपढ़ व्यक्ति है वो किसी के हित के बारे में नहीं सोच सकता। तो हित के बारे में कौन सोच सकता है? जो पढ़ा लिखा होगा, जिसके पास Education होगी। तो और पंचायती राज विभाग, ये हमारे नए कैबिनेट मिनिस्टर हैं हिमाचल के, जो कि पंचायती राज विभाग को यहाँ पे संभालेंगे। इस इनको याद रखने के लिए आपको ध्यान में रखना है, इनका लास्ट का एक जो वर्ड है ये है रुद्र, रुद्र अनिरुद्ध, सॉरी रुद्र नहीं, ये है अनिरुद्ध। रुद्र से आपको ध्यान में रखना है युद्ध, रुद्र से आपको ध्यान में रखना है युद्ध। तो युद्ध जो है वो कहाँ पे लड़ा जाता है? युद्ध का मतलब है कुश्ती। कुश्ती कहाँ पे लड़ी जाती है? गाँव के मेले में, या जो पंचायत है वो कई बार जो है वो यहाँ पे कुश्ती जो है वो लड़ाती है, या फिर <clears throat> जो हमारे आसपास के मेले होते हैं छोटे लेवल के, वहाँ पे जो है वो कुश्ती लड़ी जाती है। तो गाँव के लिए आपका बन जाएगा ग्रामीण विकास और पंचायत के लिए आपका बन जाएगा पंचायती राज विभाग। ये भी आप यहाँ से याद रख सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट पे, जो कि है हमारे पास विक्रमादित्य सिंह, डिस्ट्रिक्ट शिमला से बिलोंग करते हैं। विधानसभा क्षेत्र इनका ग्रामीण शिमला ग्रामीण है और ये वीरभद्र सिंह जी के बेटे हैं। वीरभद्र सिंह जी जो हैं वो छः बार हिमाचल के मुख्यमंत्री रह चुके हैं और पिछली जो हमारी गवर्नमेंट थी उसमें विक्रमादित्य जो थे वो सबसे युवा विधायक पूरे हिमाचल में बने थे। सबसे युवा विधायक जो थे पिछली सरकार में वो विक्रमादित्य थे और सबसे बुजुर्ग विधायक जो थे वो इनके पिताजी थे वीरभद्र सिंह जी। लेकिन वर्तमान में अगर हम बात करें तो जो सबसे युवा विधायक आए हैं उनका नाम है चैतन्य शर्मा, जो कि अभी 27 साल के विधायक बने हैं। तो विक्रमादित्य जो हैं वो एक युवा हैं, आप सभी को देखने से ही पता चल रहा है ये 30-32 साल के हैं अभी, तो युवा हैं, इसलिए आपको ध्यान में रखना है युवा सेवाएं। और जो युवा है वही व्यक्ति क्या कर सकता है, खेल सकता है। मतलब जो 25-30 साल का है वो व्यक्ति ज़्यादा खेल सकता है, उसके बाद जो है उसके ऊपर जिम्मेवारियां आ जाती हैं तो फिर वो स्पोर्ट्स को जो है वो छोड़ देता है। तो जो युवा है वो खेल सकता है, तो खेल विभाग भी इन्हीं के पास जो है वो दिया गया है। साथ में एक और विभाग पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट जो है ये भी किसके पास दिया गया है, विक्रमादित्य जी के पास यहाँ पे दिया गया है। नेक्स्ट बात करते हैं जो हमारी सरकार अभी बनी है सुक्खू सरकार, उसमें जो है वो जो भी हमारे विधायक जब वो विधानसभा में बैठते हैं अपना कोई पक्ष जो है वो वहाँ पे रखते हैं, एक तरफ जो है एक सरकार होती है और दूसरी तरफ जो है वो दूसरी पार्टी की सरकार होती है। तो नेता प्रतिपक्ष जो बनाए गए हैं वो बीजेपी के जयराम ठाकुर जी बनाए गए हैं, जो कि इससे पहले Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री रहे थे। उसके बाद एक लेटेस्ट नई अपडेट भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। जो भी हमारे यहाँ पे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट हैं, जैसे कि एचपीयू है हमारा, फिर हमारे पास Kangra सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक है, उसके बाद हमारा जैसे कि बूल फेडरेशन का जो हमारा जो हमारा बूल फेडरेशन का जो सोसाइटी है, या फिर जो भी हमारे पास जितने भी सरकारी विभाग रहते हैं, जैसे कि एचआरटीसी है, या फिर अगर हम बात करें एचपीएसएससी की या फिर एचपीपीएससी की, उसके बाद एचपी बोर्ड की, तो इनमें जो है वो उन्हीं के सरकार के जो हैं वो चेयरमैन जो है वो अपॉइंट किए जाते हैं। तो अभी लेटेस्ट जो नई अपडेट यहाँ पे निकल के आई है पिछले कल ही, कुलदीप सिंह पठानिया जो है उनको KCC BANK के नए चेयरमैन के रूप में जो है वो बनाया गया है। इससे पहले जो है वो राजीव भारद्वाज बीजेपी की सरकार में KCC BANK के नए चेयरमैन बनाए गए थे और वर्तमान में जो है वो नए चेयरमैन बनाए गए हैं कुलदीप सिंह पठानिया, जो कि बिलोंग करते हैं डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर से, जो कि अभी चेयरमैन बनाए गए हैं केसीसीबी बैंक के। और KCC BANK की बात करें तो इसका हेड ऑफिस आपका पड़ता है धर्मशाला में, जो कि आपका डिस्ट्रिक्ट Kangra में स्थित है। I hope आप सबको ये वीडियो पसंद आई है, ट्रिक आप सभी को अच्छी लगी है। एक बार आप वीडियो को रेपिटेशन में आप ज़रूर देखें, आपको पूरी की पूरी जो मंत्रिमंडल है वो आपको याद यहाँ पे हो जाएगा। वीडियो को शेयर आप ज़रूर करें। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर और साथ में व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर आप ज़रूर जुड़ें। डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक यहाँ पे मिल जाएगा। इन ग्रुप्स में आपको free of cost daily current affair, GK, PDF, study material, test series ये जो है आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। साथ में अगर आप हमारी कोई भी टेस्ट सीरीज़ परचेज करना चाहते हैं तो W W dot Vijaypath education के ऊपर आप जाएं और वहां पे आप 25% डिस्काउंट के साथ किसी भी टेस्ट सीरीज़ को आप परचेज कर सकते हैं।
मिलेंगे जल्दी ही एक और नई वीडियो के साथ। तब तक वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय हिमाचल।